फाइनली वो समय आ चुका है जिसका हम सभी को बेसब्री से इंतजार था। JEECUp 2024 का फॉर्म ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। कंप्लीट डिस्कस यहां मैं इस वीडियो में आपके साथ करने वाला हूं, कैसे आपको अपना फॉर्म ऑनलाइन करना है, क्या है आपकी एग्जाम डेट, क्या है फॉर्म ऑनलाइन की लास्ट डेट, क्या डॉक्यूमेंट आपको अपने पास रखने होंगे इस फॉर्म ऑनलाइन को करने के लिए। uttarpradesh पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा 2024 में यदि आप बैठना चाहते हैं, आपको चाहिए किसी भी पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन किसी भी ग्रुप से, आप इंजीनियरिंग से डिप्लोमा करना चाहते हैं या फिर किसी भी ब्रांच से आप diploma, group A B C जितने भी आपके ग्रुप हैं, होटल मैनेजमेंट से आप डिप्लोमा करना चाहते हैं, आप डी फार्म यानी कि फार्मेसी करना चाहते हैं, डिप्लोमा इन फार्मेसी यानी कि डी फार्मा करना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए, क्योंकि यहां पर मैं आपको देने वाला हूं uttarpradesh पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा UP polytechnic entrance exam 2024 की कंप्लीट नॉलेज आपको मैं यहां पर देने वाला हूं। जो भी चीजें हैं, जो छोटी बड़ी बातें होंगी उसको मैं डिस्कस करूंगा। उससे पहले आपको एक सजेशन है आप सभी के लिए, इस चैनल को आप अभी सब्सक्राइब करके जुड़िए, साथ में डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन करिए, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करिए किसी भी अपने पर्सनल सवाल के लिए। डिस्कस करेंगे एक एक करके। फॉर्म ऑनलाइन आपका आज से स्टार्ट हो चुका है, ये चीज आपको क्लियर होनी चाहिए। फॉर्म ऑनलाइन अभी कुछ ही देर में आप सभी के पास एक वीडियो होगी जिसमें मैं आपको फॉर्म ऑनलाइन करके स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे आपको अपने फॉर्म ऑनलाइन को घर बैठे आप अपने फोन से कर सकते हैं। सारे प्रोसेस आपको बिल्कुल कहीं पर भी जाने की जरूरत कुछ भी नहीं है, जब तक आप पॉलिटेक्निक कॉलेज में पहुंच नहीं जाते हैं, अपनी पढ़ाई करने नहीं लगते हैं, और साथ में आप अपनी जब पढ़ाई कर रहे होंगे उस दौरान जितनी भी आपकी एग्जाम न्यूज होगी, हर चीज, आपका entranceexam, आपका एडमिट कार्ड, आपकी काउंसलिंग, आपका एग्जाम, सब कुछ यहां पर डिस्कस होगा। तो चलिए देखते हैं वो नोटिस जो 2024 के लिए आप सभी के लिए, क्योंकि काफी बदलाव है, आप सभी के पास काफी कम समय है अपनी तैयारी के लिए, तो देखते हैं वो नोटिस। यहां से आपको सारी चीजें समझते हुए चलना है, हर पॉइंट को। ये नोटिस आपको लिखित तौर पर तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दिया गया है, लेकिन आपको सभी चीजों को समझना है, कैसे मेरा entranceexam होगा, ग्रुप कौन से हैं, क्या एलिजिबिलिटी है, कितना पैसा देना होगा, क्या चीजें हैं, सब आपको समझना होगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं एक एक करके सारी जानकारी आपके साथ मैं साझा करता हूं। सबसे पहले जो आपकी आपके लिए बात आती है वो ये है कि मेरी परीक्षा तिथि, जो कि सबसे पहले इस नोटिस में लिखा गया है कि 16 मार्च 2024 से 22 मार्च 2024 के बीच में jeecup 2024 कंडक्ट करवाया जा रहा है। सबसे बड़ी खबर है आप सभी के लिए, जो एग्जाम कभी जून जुलाई में जाकर होता था वह एग्जाम अब मार्च में हो रहा है। 16 से 22 मार्च के बीच में यह एग्जाम आपका होगा। परीक्षा तिथि है jeecup यानी कि UP polytechnic entrance exam के लिए, जो कि बहुत ही शॉकिंग न्यूज है आप सभी के लिए। कहीं ना कहीं कोई भी नहीं एक्सपेक्ट कर रहा होगा इस खबर को, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा हम बहुत अर्ली सोच सकते हैं तो हम ये समझ सकते हैं कि अप्रैल के लास्ट तक, लेकिन मार्च में तो किसी ने नहीं सोचा होगा। तो मार्च में आपकी परीक्षा होने वाली है और परीक्षा का जो माध्यम होगा वह ऑनलाइन होगा। किसी भी तरह से ऑफलाइन मोड में पेन पेपर के साथ आप परीक्षा नहीं देने को पाएंगे। आपके सामने कंप्यूटर होगा, माउस से आप वहां पर क्लिक करते हुए चलेंगे। इसके लिए आपको हमेशा सर्वथा तैयार रहना होगा। तो चलिए देखते हैं इसके बाद जो अगली बात आती है, परीक्षा तिथि आपको क्लियर है कि आपकी जो परीक्षा है वह सोलह से बाईस मार्च के बीच में करवाई जा रही है। ग्रुप के बारे में तो आपको क्लियर है कि ग्रुप आपके ग्रुप ए होता है, ग्रुप ई होता है, B C D F G H I L और ग्रुप के वन टू के एट होता है, जो कि लेटरल एंट्री के लिए होता है, डायरेक्ट सेकेंड ईयर एडमिशन के लिए। उसके लिए आप ट्वेल्थ पास आउट हो तभी आप इस लेटरल एंट्री का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं इसके बाद की जो महत्वपूर्ण बातें हैं उनके बारे में हम जानते हैं। देखिए, ऑनलाइन आवेदन आपको करना है तो ऑनलाइन आवेदन आपका 8 जनवरी से 29 फरवरी तक आप सभी कर सकते हैं। 8 जनवरी से 29 फरवरी तक, 29 फरवरी आपकी अंतिम तिथि है इस परीक्षा फॉर्म को फिल करने के लिए, इस entranceexam के लिए। यदि आप इस entranceexam को देना चाहते हैं तो आप यहां पर दे सकते हैं। और परीक्षा के लिए जो आपका प्रवेश पत्र है वो 10 मार्च को वेबसाइट पर आ जाएगा। कौन सी वेबसाइट पर आएगा स्टूडेंट? jeecup dot admissions dot N I C dot in. मैं आपको बताऊंगा एडमिट कार्ड जब डाउनलोड होगा, मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे डाउनलोड करना है। चलते हैं अगली बात की तरफ। अगली बात है परीक्षा तिथि। वही फिर से ये चीज आपको क्लियर है कि 16 से 22 मार्च के बीच में आपकी परीक्षा करवाई जाएगी। अब आप सोच रहे हो मुझे तैयारी कैसे करना है, अभी आपको मैं बता रहा हूं तैयारी आपको कैसे क्या करना है। अगली वीडियो का आप इंतजार करिए, पहले आप बेसिक चीजें समझिए। मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे दो से ढाई महीने में अपनी तैयारी को अंतिम रूप देना है और कैसे आप अच्छा स्कोर ला सकते हैं। इसके बाद बात आती है परीक्षा फल के लिए, तो वो आपको सत्ताईस मार्च को आपकी परीक्षा के लिए जो आपका रिजल्ट है वो आपको आ जाएगा, मतलब आपके लिए आंसर की आ जाएगी सत्ताईस से तीस के बीच में। उसके साथ ही आपका जो परीक्षा फल यानी कि अंतिम रिजल्ट, जो लास्ट रिजल्ट है, फाइनल रिजल्ट, वो आपको 8 अप्रैल को मिल जाएगा। इसके लिए आपको समझना होगा काउंसलिंग जो है वह आपकी क्या होगी। यहां पर अंतिम तिथि जो काउंसलिंग की होगी, समस्त काउंसलिंग प्रक्रिया के माध्यम से प्रवेश की अंतिम तिथि। देखिए आपको पता होगा कि आपको entranceexam का भी फॉर्म फिल करना है, entranceexam आप देंगे, रिजल्ट आएगा, उसके बाद आपको कॉलेज की काउंसलिंग करनी होगी। भैया मेरा 200 नंबर है तो मुझे कौन सा कॉलेज चाहिए। मैं आपको हर छोटी बड़ी बात, हर स्टेप इस चैनल पर सिखाऊंगा। अभी entranceexam पर फोकस करिए, बाद में मैं आपको काउंसलिंग क्या होती है, कैसे करना है, कम नंबर में बेस्ट कॉलेज कैसे लेना है, अभी ये सब आप सोचिए मत, मैं हर ट्रिक आपको बताऊंगा कैसे आपको क्या चीजें करना है। अभी फोकस करो entranceexam पे, फॉर्म ऑनलाइन करो, फॉर्म ऑनलाइन की अंतिम तिथि उनतीस फरवरी याद रखो। उसके बाद आपको जो एग्जाम देना है 16 मार्च से 22 मार्च याद रखो, इतना याद रखो। एडमिट कार्ड कब आएगा वो मैं आपको बताऊंगा, इस चैनल की नोटिफिकेशन आप ऑन किए रहो, मैं आपको सिखाऊंगा कैसे आपको एडमिट कार्ड अपना डाउनलोड करना है, कैसे आपको अपना डॉक्यूमेंट एडमिट कार्ड के टाइम पर भी आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होता है, कैसे क्या करना है सब सिखाऊंगा आपको। चलिए देखते हैं इसके बाद यहां पर यह भी एक है कि उपरोक्त समस्त तिथियां जो प्रस्तावित हैं जिसमें परिवर्तन भी किया जा सकता है, ऐसा नहीं कि उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता। समय समय पर कई बार जब भी jeecup की परीक्षा होती है तो परिवर्तन होगा, परिवर्तन होगा तो इस चैनल पर बताया जाएगा आपको, ठीक है, आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना। चलते हैं कुछ महत्वपूर्ण और बातों की तरफ। और जो बातें हैं वो ये सब आप जान चुके हैं कि ग्रुप कौन से हैं, परीक्षा तिथि भी आप जान चुके हैं। फॉर्म ऑनलाइन आप याद रखिए कि स्टार्ट हो चुका है और फॉर्म ऑनलाइन आप उनतीस फरवरी तक आप लोग कर सकते हैं दो हज़ार चौबीस में। चलिए आगे की हम जानकारी की तरफ चलते हैं। पहले आपके पास एक सौ चौवन गवर्नमेंट कॉलेज थे, जो कि अब उनकी संख्या घटकर एक सौ सैंतालीस हो गई है, ये आपको जानने वाली बात है। 18 एडेड कॉलेज हैं, यानी कि एक सौ सैंतालीस गवर्नमेंट कॉलेज, 18 एडेड कॉलेज, अठारह सौ चौहत्तर आपके पास प्राइवेट कॉलेज है।
ध्यान दीजिएगा, ये चीज हो गई बात कि कितने गवर्नमेंट कितने प्राइवेट कॉलेज हैं मेरे पास। अब अगली बात आती है, देखिए जो जरूरी है वही बता रहा हूं, बाकी ये नोटिस आप पढ़ते रहिएगा, जो आपके काम की चीज है वो मैं आपको बता दे रहा हूं। अब बात आती है ग्रुप की। ग्रुप में डिप्लोमा इंजीनियरिंग जो है आपका ये 3 वर्षीय कोर्स होगा। 10वीं कक्षा में आप न्यूनतम 35% अंक के साथ उत्तीर्ण हुए हों तो आप ग्रुप ए के थ्रू सभी लोग डिप्लोमा कर सकते हैं इंजीनियरिंग के लिए। और यहां पर क्या होगा, आपसे 50 सवाल पूछे जाएंगे गणित के और भौतिक तथा रसायन विज्ञान के 50 सवाल आपसे पूछे जाएंगे, 25-25, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। जो आपसे परीक्षा में पूछे जाएंगे प्रवेश परीक्षा में, जब आप एग्जाम में बैठोगे कंप्यूटर के सामने तो यही सवाल आपसे पूछे जाएंगे। 100 सवाल टोटल होंगे, 50 गणित के, 50 भौतिक और रसायन विज्ञान के। ग्रुप बी से यदि आप फॉर्म ऑनलाइन करते हैं, 3 वर्ष का कोर्स होगा। 10वीं कक्षा में आपके पास कृषि विज्ञान के साथ 35% अंक हो, गणित में 50% और भौतिक तथा रसायन विज्ञान और कृषि में 50% अंक आपके साथ होने चाहिए। ग्रुप सी से यदि आप फॉर्म ऑनलाइन करते हैं, fashion designing, garment technology, home science, textile design, textile design, तो आपके ये सभी कोर्स 3 वर्षीय भी हैं, 2 वर्षीय है होम साइंस, टेक्सटाइल आपका 3 वर्षीय है, टेक्सटाइल डिजाइन 3 वर्षीय है। और इसके लिए क्या है कि 10वीं कक्षा में भी आपके पास, जैसा ग्रुप ए में था, 10वीं कक्षा में 35% अंक हो, अंग्रेजी एवं हिंदी कंप्रहेंशन से 20% सवाल, यानी कि 20 सवाल, प्रतिशत का मतलब आप 20 सवाल समझिए, क्योंकि UP POLYTECHNIC के सभी ग्रुप के लिए 100 ही सवाल आपसे पूछे जाते हैं। ये चीज आप क्लियर रखिए। जनरल इंटेलिजेंसी से आपसे 50% सवाल, जनरल अवेयरनेस से आपसे 30% सवाल। इसके बाद बात आती है ग्रुप डी की। ग्रुप डी में यहां पर आपका modern office management and secretarial practice, library and information, दोनों ही दो दो वर्षीय आपके पास कोर्स हैं। 10+2 आपके पास होना चाहिए। और इसके लिए जो आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा, हिंदी और अंग्रेजी कंप्रहेंशन 30%, रीजनिंग और इंटेलिजेंसी 35%, न्यूमेरिकल एबिलिटी 10% और जनरल अवेयरनेस 10%, यानी कि 25 सवाल, 10 सवाल, 35 सवाल, 30 सवाल। आप समझ लीजिएगा, ये नोटिस आपको तो सेंड किया जाएगा। इस तरह से आपसे सवाल पूछे जाएंगे। और डिप्लोमा इन फार्मेसी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट कोर्स हो जाता है, इसके भी जो आपसे पूछे हैं, 2 वर्ष का ये कोर्स होता है डी फार्मा आपका। इंटरमीडिएट में आप चाहे मैथ से हो या बायो स्ट्रीम से हो, दोनों स्ट्रीम के स्टूडेंट इस परीक्षा को दे सकते हैं। डिप्लोमा इन फार्मेसी में एडमिशन ले सकते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ बायो वाला ले सकता है, दोनों ले सकते हैं। जो भी स्टूडेंट बायो स्ट्रीम से है वह ई वन से अपना फॉर्म फिल करेगा, जो मैथ स्ट्रीम से वो ई टू से अपना फॉर्म फिल करेगा। ई और ई वन में जब आप ई वहां पर ग्रुप ई सेलेक्ट करेंगे तो ई वन और ई टू दोनों आएगा। यहां पर फिजिक्स केमिस्ट्री से 50% सवाल और बायोलॉजी, यानी यदि आपके 12वीं में बायोलॉजी है तो आप क्या करेंगे, बायोलॉजी देंगे, बायोलॉजी से अकेले 50 सवाल पूछे जाएंगे, यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री से मिला के 50 सवाल और बायोलॉजी से अकेले 50 सवाल। और यदि आप मैथ से थे, आपके ट्वेल्थ में मैथ था, तो आप मैथ के 50 सवाल लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपका बेस्ट डी फार्मा कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। सारी चीजें हैं, ये चीज आपको क्लियर हो गई। अब आपको इसी तरह से सारे ग्रुप के लिए मैं सेंड कर रहा हूं, ग्रुप में यहां पर दिया गया है कि आपके पास क्या योग्यता होनी चाहिए और यहां पर आपको दिया गया है कि कौन से विषय से कितने सवाल पूछे जाएंगे, कितने प्रतिशत का मतलब उतने सवाल, और 100 ही सवाल सभी ग्रुप से आपसे पूछे जाते हैं। यह चीज आपको क्लियर होना चाहिए। जितने भी स्टूडेंट यहां पर ग्रुप के से फॉर्म फिल करेंगे वो इस चीज का ध्यान रखेंगे कि वही फिल करेंगे ग्रुप के से फॉर्म अपना, जो कि इंटरमीडिएट जिन्होंने क्या किया है, मैथ से किया है, और उनको किसी भी डायरेक्ट एडमिशन लेटरल एंट्री में चाहिए।
डायरेक्ट सेकेंड ईयर में एडमिशन चाहिए, उनको क्या है कि यहां पर वो देख लेंगे और ग्रुप के से अपना फॉर्म फिल करेंगे। ट्वेल्थ पास आउट के बाद यदि आप इंजीनियरिंग करना चाहते हैं तो आप यहां पर लेटरल एंट्री भी में एडमिशन ले सकते हैं। आप मुझसे पूछेंगे कि तीन वर्षीय डिप्लोमा करूं या दो वर्षीय डिप्लोमा करूं इंजीनियरिंग के लिए, मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप तीन वर्षीय डिप्लोमा ही करें, क्योंकि वहां पर आपको अधिक सीखने का अवसर मिलेगा, आपको अपने बेसिक को मजबूत करने का एक और अवसर मिलेगा, एक और वर्ष मिलेगा आपके पास। तो इस चीज को आप ध्यान रखें कि तीन वर्षीय जो डिप्लोमा है वो बेस्ट है। अब ये बात हो गई आपकी योग्यता की, साथ में बात हो गई कि आपके पास क्या डिग्री होनी चाहिए, ये तो बात हो गई, और क्या आपसे परीक्षा में फॉर्म परीक्षा में आपसे क्या चीजें पूछी जाएंगी, ये चीज आपको क्लियर हो चुका है स्टूडेंट। न्यूनतम जो आपकी आयु है उसके लिए भी आप जान लीजिए, आपकी जो आयु है वह चौदह वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए, इस चीज का आप ध्यान रखें। और अधिकतम आपकी उम्र कितनी भी हो, ठीक, ये चीज आपको क्लियर होना चाहिए कि अधिकतम आप कितने भी वर्ष के हों आप पॉलिटेक्निक कर सकते हैं, लेकिन कम से कम जो आपकी उम्र हो वो चौदह वर्ष होनी चाहिए। इसके बाद बात करते हैं अगली बात की जो आपके लिए है शिक्षण शुल्क की। जब हम बात करते हैं तो देखिए शिक्षण शुल्क के लिए क्या है कि आवेदन के लिए आपको जो है वहां पर तीन सौ रुपया देना होगा जनरल के जितने स्टूडेंट हैं फॉर्म ऑनलाइन के टाइम पे, और साथ में जो यहाँ पर ओबीसी, एससी और जितने भी स्टूडेंट हैं, एससी और एसटी के जितने भी स्टूडेंट हैं, एससी एसटी वाले, वो दो सौ रुपया देंगे, और जनरल ओबीसी वाले कितना देंगे, तीन सौ रुपये में अपना आवेदन करेंगे। ये चीज आपको क्लियर होनी चाहिए। बहुत बेसिक बेसिक बातें हैं जो मैं आपको बता रहा हूं कि आपको कितना पैसा कहां पर क्या चीजें क्या करना है। देखिए यहां पर आपका लिखा भी गया है कि ऑनलाइन आवेदन हेतु यहां पर तीन सौ सभी के लिए और अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति को दो सौ रुपया देना है ऑनलाइन पोर्टल पर, और अभ्यर्थी द्वारा दिए गए पंजीकरण शुल्क को किसी भी दशा में वापस नहीं किया जाएगा। सभी चीजें प्रश्न प्रवेश पत्र आपको डाउनलोड करना हो, कुछ भी हो, वो सभी चीजें आप यहां पर कहां पर करेंगे, आप करेंगे jeecup dot admissions dot N I C dot in पर आपको करना होगा सभी चीजों को। उसके बाद जब हम बात करते हैं और सभी चीजों के बारे में, और भी कुछ बातें हैं जो आपको जानना होगा कि आपको चार अंक जो वहां पर विकल्प होंगे, आपके पास चार विकल्प होंगे। देखिए परीक्षा ऑनलाइन परीक्षा आपकी होगी, ये चीज आपको क्लियर है कि आपकी जो परीक्षा होगी वो ऑनलाइन होगी। ढाई घंटे आपको मिलेंगे उस परीक्षा के प्रवेश पत्र को हल, उस प्रश्न पत्र को हल करने के लिए आपको अपने प्रवेश पत्र के साथ जाना होगा एग्जाम हॉल में। वहां पर क्या होगा कि उत्तर के चारों विकल्पों में सही उत्तर केवल एक होगा। एक प्रश्न के एक से अधिक उत्तर देने पर उस प्रश्न का उत्तर अमान्य माना जाएगा। प्रत्येक प्रश्न पत्रों में सौ प्रश्न होंगे, मैंने आपको बता दिया था अभी सभी ग्रुप में आपसे सौ ही सवाल पूछे जाएंगे। चार विकल्प होंगे, यदि कोई भी प्रश्न गलत होता है या दो विकल्प सही होने पर उस प्रवेश उसका क्या होगा, उसका आपको पूरा का पूरा चार अंक दिया जाएगा। ऐसे प्रश्न जिन्हें बाद में या पुनः हल करना हो उन्हें चिन्हित करने की भी सुविधा उपलब्ध होगी। ऑनलाइन माध्यम में आप जानते हैं, आप उसको मार्क कर सकते हैं, सबमिट मत करिए, ठीक है, तो आप बाद में उसे चेंज भी कर सकते हैं। परीक्षा के दो दिन पूर्व से ही मॉक टेस्ट आपके लिए सुविधा अनुसार आपके पोर्टल पर क्या होगा, उपलब्ध होगा। इस चीज को आप ध्यान रखें। बात आती है निगेटिव मार्किंग की, जो कि सबसे बड़ा सवाल है। तो आप ध्यान देंगे कि चार विकल्प जो आपके पास होंगे, यदि आप सही उत्तर देते हैं तो आपको चार अंक मिलेंगे, ठीक, चार अंक आपको दिए जाएंगे। और यदि कोई भी आप यहां पर गलत करते हैं तो आपके लिए यह लाइन जरूरी है कि गलत उत्तर देने पर कोई भी निगेटिव मार्क नहीं दिया जाएगा। यह सबसे बड़ी बात है। दो हज़ार 2023 से ये चीज स्टार्ट हुई है और 24 में ये लागू रहेगी कि निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। uttarpradesh पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा में पहले निगेटिव मार्किंग होती थी, लेकिन 2023 से निगेटिव मार्किंग हट चुकी है। अब आपके लिए कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, इस चीज का आप ध्यान रखेंगे। ये हो गई ये जरूरी बात आपके लिए जो कि आपको समझना होगा। नॉर्मलाइजेशन होगा, अलग-अलग शिफ्ट में आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है, तो किसी शिफ्ट में पेपर इजी आ रहा है, किसी में टफ आ रहा है, तो वहां पर क्या होगा, जो टॉप स्टूडेंट होंगे उनके मार्क के आधार पर नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा, आपके नंबर को घटाया या बढ़ाया जा सकता है। इस चीज का आप ख्याल रखें कि नंबर ऐसा नहीं जो भी आप पाएंगे वही आपके परीक्षा परिणाम में होगा, तो ये सब कुछ नहीं है, सारी चीजें चेंज हो सकती हैं, कुछ भी हो सकता है, उसके लिए एक नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस होता है। खैर ऐसा नहीं है कि ऐसे ही कुछ भी हो जाता है, जो टॉप स्टूडेंट होंगे उनको ध्यान में रखकर ही सारी चीजें की जाती हैं। तो आप सभी के बारे में बेसिक जानकारी हो गई कि आपको अपना परीक्षा फॉर्म फिल करना है। इसके लिए यदि आप UP polytechnic entrance exam में अपीयर होना चाहते हैं, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करिए, नेक्स्ट वीडियो उसी टॉपिक पर होगी। और इस चैनल पर आपको फॉर्म ऑनलाइन का हर स्टेप बताया जाएगा, दिखाया जाएगा, तो जुड़ जाइए इस चैनल से। और आप अंतिम तिथि याद रखिए, 29 फरवरी से पहले अपने को फॉर्म ऑनलाइन कर देना है, उसके पहले आपको सारी चीजों को ध्यान में रखना है। और फॉर्म ऑनलाइन के लिए जो आपका डॉक्यूमेंट लगेगा स्टूडेंट, वो आपके पास होनी चाहिए टेंथ की मार्कशीट, ध्यान दीजिएगा आपके पास टेंथ की मार्कशीट होनी चाहिए। और अपीयरिंग में है तो अभी आपके पास मार्कशीट नहीं होगी तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप वहां पर अपीयरिंग फिल करके आगे बढ़ जाएंगे। आधार की स्कैन कॉपी होनी चाहिए, आधार को आप अपने फोन में स्कैन कर लें। एक फोटोग्राफ होना चाहिए आपके पास, स्कैन ही होना चाहिए, और आपकी सिग्नेचर, बस इतना लगेगा फॉर्म ऑनलाइन के टाइम पे। और 300 रुपया सभी जनरल वाले, और उसके अलावा जितने हैं वो एस सी एस टी जितने स्टूडेंट हैं वो 200 रुपया, बस इतना आप रखिए और फॉर्म ऑनलाइन कर दीजिए। बाकी सारी जिम्मेदारी मेरी इस चैनल की, यहां से जो भी इंफॉर्मेशन है उसको आप फॉलो करिए, जो भी दिक्कत होती है हमें बताइए। तो ये रही कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां जो कि आपको जानना जरूरी है uttarpradesh polytechnic entrance exam 2024 के बारे में। इस चैनल को आप अपने फैमिली मेंबर के फोन में सब्सक्राइब करवाइए, खुद सब्सक्राइब करके रखिए, जो भी आपके शुभचिंतक हैं उनसे सब्सक्राइब करवाइए, जिससे वो भी आपको सारी चीजें बता सकें कि भैया आप ये नोटिफिकेशन मिस कर रहे हैं, क्योंकि इस चैनल पर आपको हर स्टेप पर गाइड किया जाएगा। कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है, कोई भी नई जानकारी आती है, कुछ भी अपडेट होता है, एडमिट कार्ड कैसे निकलेगा, क्या चीजें, कौन से डॉक्यूमेंट आपको कब अपलोड करने, ये सारे प्रोसेस आपको इस चैनल पर बताए जाएंगे। तैयारी आपको कैसे करना है, हर चीज के लिए आपको गाइड किया जाएगा, वरना आप भटकने वाले हो। तो जुड़ जाओ, सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करो और कमेंट में हमें बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, आपके लिए वीडियो कितना हेल्पफुल रहा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, love you all, नमस्कार।